नमस्कार जै गुरुदेव दाज्यू कहानी में हमने छल्ले में देखा था कि मदन जिस इलाके से आ रहा है वुसी इलाके से जग्दिश बाबू भी रहने वाले हैं और दोनों एक दूसरे को जानकर खुश होते हैं मदन जग्दिश बाबू के लिए हर एक वस्तु जो है लाने के लिए तत पर रहता है होटल में जब भी वो आते हैं उनकी खबर अंतर पुछता है उनको क्या चाहिए वो पुछता है अब हम इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं जग्दिश बाबू मदन के कहने पर कोई चीज लाओ तो कहते हैं पानी लाओ लाया दाज्यो तुरंत मदन जो है वो जग्दिश बाबू को कहता है कि मैं आपके लिए पानी लेकर आता हूँ सब्दत को उतनी ही आतुरता और लगन से दूराता जितनी आतुरता से बहुत दिनों के बाद मिलने पर भी माँ अपने बेटे को चुमती है मतलब वो इस तरह से जग्दिश बाबू को जवाब देता है उत्तर देता है उस उत्तर को ऐसे दूराता है जैसे कई दिनों बाद माँ अपने बेटे को मिलती है और जो प्यार उसके उपर बरसाती हो उसी तरह का प्यार जो है वो जग्दिश बाबू के आने पर मधन को हो कुछ दिनों बाद जगदिश बाबू कायका की पन दूर हो गया। जाना पहचाना लगता है। अपने रंग में जैसे वो रंग चुका हो। उस प्रकार का वो सहर जो है उन्हें लगता है। परन्तो अब उन्हें ये बार बार दाज्यू कहलाना अच्छा नहीं लगता। जगदिश बाबू के पास आकर दाज्यू कहता है तो अच्छी बात है पर दूसरी कोई टेबल पर भी खड़ा है। वहाँ से भी जगदिश बाबू को दाज्यू कहकर बुलाता है। कारता हैं मदन इधर आओ। जब जगदिश बाबू को गुस्सा आता है तब वो मदन को अपने पास बुलाते हैं। कहते हैं कि तुम इधर आओ। आया दाज्यूू। चगदिश बाबू की बात चुनकर मदन कहता है मैं आ रहा हूँ। चाहे नहीं लेकिन ये दाज्यू दाज्यू क्या चिलाते हो दिन रात। मुझे चाहे नहीं चाहिए। परन्तु तुम जब भी में आता हो दिन रात कोई भी समय हो। तुम दाज्यू दाज्यू क्यों लगाये रखते हो। क्यों बोलते रहते हो। किसी की पेश्ट्रिज का ख्याल भी नहीं है तुमें। किसी की पेश्ट्रिज का तुमें अंदाज्या नहीं है। तुम ख्याल नहीं रखते हो। कोई मानस नी पेश्ट्रिज उच्छी थाए चे। वस्तुनों तारे पन धियान राखु जूए। उँ जगदिश बाबु जिये चे ए आ मदन्य केवा मांगे चे कि तु दरेक जि जिये चे गुष्टाना कार्णे लाल घुम थेई चे एनू अडु जिये चे गुष्टामा चे। सब्दों पर अधिकार नहर सका। मतलब पुताना सब्दों उपर ए नियंत्रण नथी करी सकता। मन फावे यो बोली नाखे चे। मदन्य पेश्ट्रिज का अर्थ समझ सके जिये चे गाया नहीं। मतलब सामयवडों छोक्रों जे चे अबण चे निरक्षार चे। तो एने आ पेश्ट्रिज मतलब मोभो जे चे। ए सब्दनों और्थ एने खबर पड़े चे के के खबर नथी। ये भी उन्ने ध्यान नहीं रहा। मतलब आवस्तुनु पड़े मने दाजयू दाजयू सब्द जेचे, एथी ये बोलावे चे ए गमज तुनौं ती। मधन को जग्दिश बाबू के विवार से गहरी चोट लगे। मतलब ए तो पुताना मोटा भाहे समजतो होतो जग्दिश बाबूने। पर जग्दिश बाबु जे चे ये ये थे ये अने दूख लागे चे, मेनेजर से सीरदर्द का बहाना कर वो गुटनों में सर दे कोठरी में सिसिक्या भरबर रो रहा कैफेनों जे मेनेजर है और पासे पुताने माथु दूखे चे वो बानू बतावी और पुताने रूम उपर चालो जाए चे बेपगवचे माथु राखी और दुखे ने दुखे ने दुखे यी बालक जे छे रड़ी पड़े चे घर गाउं से दूर ऐसी परिश्तिती में मदन का जगदिश बाबु के प्रती आत्मियता प्रदसन स्वाभावी की था मतलब पुते पुताना घर थी दूर हातो अने ये पुताना परिवार थी पुताना गाम थी जे दूर हातो त्या रहे जगदिश बाबु प्रती एहने लागणी थाए एने आत्मियतानों सबंद थाए ये स्वभावावाद हती इसी कारण आज प्रवासी जीवन में पहली बार उसे लगा जैसे किसी ने उसे इजा की गोदी से बाबा की बाहोस के और दीदी के आंचल की छाया से बल पुर्व खीच लिया हूँ पहले एने पहली बखात ज आज जग्दिश बाबुनी वाद सांबली एने गुस्चो आवे छे मतलब दुख लागे छे के एनी माना खोडा मां थी एनी बेनना पासे थी अने एना पिता ना जे बंधन मां थी कोई ए खेंची आने जबल जास्ती दूर जैने फेंकिदी दो ह यह ए वो एंसास जे छे एने लागे छे परन्तु भावुकतास थाई न होतो लागनी जे छे इस जियारे न होय त्यारे आवा प्रोब्लम हो जे छे आवी समस्या हो जे छे थति वोय छे रो लेने पर अंतर की गुमडती वेदना की आखों की राह बाहर निकलने पर मनुष् झाबी निष्चे करता है कि वे भावुक्षणों के अपेक्स आधिक विवैपपुर्ण होते हैं अन्यारे सामे वाली व्यक्ति ने तमारी प्रत्य लागनी न होए तमिय लागनीशिल हो जे ए लागनी सिल ना जे उमलका जे छे उमलका ने अंदर जयारे तमने पोताने ठे या भीना, इपुतानों व्यभार राख से, व्यभार कर से, मदन पुर्व वत काम करने लागा। अबालक जे छे, पहला जे वी रीटे यनों कोई उ़खीतो पालखीतो नो ओतू, हने यंद्रवत काम करतो ओतो, इवी जे रीटे, फरी पाचो, ए केफे निया अंदर, येनों कोई उघःतो नो थी, इवा भाव सते, कामे लागी जाये छे? दूसरी दिन केफे जाते हुए अचानक ही जगदीश बाबु की भेट बचपन के सहपाटी हैमन्त से हो गए विजा देविशे जगदीश बाबु अहोटल ने अंदर केफे ने अंदर जता होए छे त्यारे जगदीश बाबु ने इसारे से मदन को बुलाया परन्तु उने लगा जैसे वह उनसे दुर दुर रहने का प्रहत्न करना हो जगदीश बाबु अने हेमन्त जीए छे केफे ने अंदर पॉँचे छे मदन ने हाथ नो इसारो करीने बुलावे छे पर मदन जीए छे जाने जोयूज न थी अने जगदीश बाबु थी ये दूर जतो होए दूर रेवा मांगतो होए इवी रिते ए पुतानो वर्तन करें छे दूसरी पार बुलाने पर ही मदन आया मतला बिजी वखत ज्यारे जगदीश बाबु एने बुलावे छे त्यारे ज मदन जे छे जगदीश बाबु पासे आज उसके मुँपर वह मुश्कान ना थी जे हास्य जे उच्छा एना चेहरा उपर पेहला जोवा मलती आती ए हास्य के आना दिजे छे एना चेहरा उपर आजे बिलकुल ना हती और नहीं उसने क्या लाउ दाज्यो काहा जग्दिश बाबुने एपन पुछतो ना थी कि तमारी माटे सो लाउ मोटा भाई स्वेंग जग्दिश बाबु को ही कहना पड़ा मतले पोते जग्दिश बाबुने जो ओडर आपपो पड़े छे दो चा, दो अमलेट पर तब भी लाया दाज्यो कहने की अप्धिश बाबु को ही ओडर देना पड़ता है दो चाई, दो अमलेट परणतो तब भी लाया कहने की अपश्या लाया साब कहकर वचल दिया जग्दिश बाबु जब ओडर देते हैं तो जन्रली वो जगदीश बाबू को जवाब देता था कि लाया दाज्जियू उसकी जगा आज पहली बार वो लाया साब ऐसा कहे कर वहां से चला जाता हैं पानो दोनो ओपर इची तो जे वी रिते बहने एक भी जाती अजाना होये वी रिते वेवार करी रहे होतों सायद पहाडी आँ हैं है मन्त ने अनुमान लगा कर पूछा है मन्त जे छे ये पण एज विस्तार नो होतों अने इटला माटे ये अनुमान लगावी जगदेश बाबुने कहे चे के लगभग आ पहाडी विस्तार नो लागया छे हां रुखासा उत्तर दिया जगदेश बाबुने और वार्तालाब का विशय ही बदल दिया ये ओ लागणी विनानो जवाब हा कहे चे अने आखो वातनो विशे जे चे पचि बदली ना खे जेथी करीने मदन ना विशे कोई वादचित निकड़ें नए मदन चाई लेया आया था क्या ना में तुमारा लड़के मदले पिलो मदन जे चे चा लईने आवे चे येले हेमंद जे चे मदन ने पूछे चे कि सुन आम चे तारू बेटा हेमंद ने ऐसान चड़ाने की गरज चे पूछा मदले येने मदन उपर कोई ऐसान करतो है ये वी रित्ते ये आवालक नूँ नाम पूछे चे कुछ क्षणों के लिए टेबल पर गंबिर मौन चा शा गया मरला थोड़ी वार माटे टेबल पासे जाने एक गंबिर चुपकी दी जे चे ये छवाई जाए चे जगदिश बाबु की आँखे चाई की प्याली पर ही जुकी रह गए जगदिश बाबु जे चे चाना ग्लास नी तरफ अज ये जोई रे छे मदन नी सामू जोई सकता ना थी कि न थी एमंत ने प्रस्न पुछवा माटे ना कई सकता मदन की आँखों के सामने विगत स्मृतिया घुमने लगी मदन जे चे एनि आँख नी सामे बुद्काल नी यादो जे चे ये ताजी थे जाए चे जगदिश बाबु का एक दिन ऐसे ही नाम पूछना मतलब आभीज रिते जगदिश बाबु ये पण हैनो परिचे मेल वहतो फिर दाज्जियो आपने तो कल थोड़ाई खाया मतलब एपची मोटा भाई तमे तो काले थोड़ू कज जम्या हाता और एक दिन किसी की पेश्ट्रिज का ख्याल नहीं रहता अने एक दिन मतलब आभीज बाई जेचे जगदिश बाबु तरफ थी मतलब आभीज थपका रूपे जगदिश बाबु ने आखे उठाकर मतलब आभीज देखा मतलब चानी प्याली तरफ हमनो ध्याना तो आख मुची करी औने मदन नी सामेज हुएचे उने लगा जैसे अभीज जवाला मुखी साब फूट पड़ेगा मतलब आभीज एमने एवू लागेचे कि जाने अत्यारेच एस जवाला मुखी नी जेम फाड़ी बढ़सी इटलो घुसो जेचे मदन ना चेहरा उपर चकदिश बाबुने जोवा मालेच हेमन ने आगरा के स्वर में धूर आया मतलब फरी पाचो आगरा पुर्वाक एवातने रिपीट करेचे क्या नाम है तुमारा मतलब स्वर नाम चेतारो बाई कहते है साव मुझे संक्सिप्त्या उत्तर देकर वह मूड गया मतलब पोता ना विशे कहे चे मने ओटल ने अंदर वधालो को बाई कहे चे अने आवटों को जवाब आपी अने तिया थी चाल्यो जाए चे आवेश में उसका चेहरा लाल होकर और भी अधिक सुन्दर हो गया था मतलब गुस्तानी आंता यहनों चेहरों जे चे लाल थाईने लाल भूम थाईने खुबल सुन्दर लागी रियो तो तो ही यहाँ जे लागनी शिल्ता जे चे यह लागनी शिल्ता उपर असर करोई वारताना एक जे चे मदन चे जगदिश बाभू जे नी लागनी शिल्ता साथे पुता नी जे वेवर कुसरता नी वाद करे चे कुदानी पेश्ट्रिजनी वाद करेचे, तियां लागरी श्रीलता जेचे, यहारी जायेचे, यहानी पराजे थायेचे, तो वजाने वेक्ती साथे आविरी ते क्यारे जोया जाना विना, हली मली न जोवुजुए, इ मदन ना पात्र द्वारा अपने शीख मलेचे, नहीतर मदननी जेम चल्ले दुखज प्राप्त थतू होयेचे, तो यहां आपाट जेचे, दाज्यू कहानी पूरी गरियेचे, दन्यवाद, जै गुरुदेम झालो